दोस्तो आपने भी अगर अपने फॉन को नई सौफ्ट्विएर पर अपडेट किया है और अपडेट करने के बाद आपके फॉन की बैटरी थोड़ी कम चल रही है यह आपका फॉन थोड़ा पुराना हो चुका है और जिसकी बज़ास से आपके फॉन की बैटरी जो है अभी जाता खास नहीं चलती, कहने के बालों दोस्तों यह है कि अगर आपके फॉन का बैटरी बैकप अभी अच्छा नहीं है, तो आप किस तरह से अपने फॉन के बैटरी बैकप को इंक्रीज कर सकते हैं, और किस तरह से अपने फॉन की बैटरी को सेव कर सकते हैं, और आज की इस दोस्तो मैं आपको यही सब बताने वाला हूँ दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको चार ऐसी कमाल की टेप्स बताऊँगा जिसकी वज़ासे आप अपने फॉन की बैटरी को सेव कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो को शुरू करते हैं तो जैसा कि दोस्तो अभी आप यहां ध्यान से देखें मेरे पास यह Realme 3 Pro है अगर आपके पास Realme को कोई भी डिवाइस है तो दोस्तो आप सेम स्टेप को फोलो कीजिए जैसा मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ और आप इन स्टेप को फोलो करने के बाद अपने फॉन की बेटरी को काफी हद तक सेव कर सकते हैं तो चली दोस्तो यहां सबसे पहले बात करते हैं पहली टिप्स के बारे में तो दोस्तो वो है पहली टिप्स ओटो ब्राइटनेस अगर दोस्तों आप अपने फॉन के अंदर auto brightness के features को enable करके रखते हैं तो यहां आपके फॉन की battery जो है वो काफी मातरा में consume होती है दोस्तों इसका मतलब यह होता है कि जब आप इस features को enable कर देते हैं तो enable करने के बाद आपके फॉन का जो sensor होता है auto brightness का वो properly work करता है अगर आप ज़्यादा outdoor या indoor नहीं करते हैं तो आप simply इसको यहां से disable कर दीजिए और disable करने के बाद आपके फॉन की जो battery है वो अब काफी हद तक save हो जाएगी चलिए दोस्तों आप बात करते हैं second tips की अगर दोस्तों आपके पास realme का फॉन्स है और आप अपने realme के फॉन्स के अंदर lock screen के features को enable करके रखते हैं यानि कि आप lock screen magazine के features को use करते हैं तो इससे आपके फॉन की battery काफी मातरा में खर्च होती है चलिए मैं आपको समझाता हूँ कि किस तरह से तो इसके लिए हम चलते हैं phone की settings में और phone की settings में आने के बाद यहाँ आपको हम लेके चलते हैं home screen and lock screen magazine के अंदर जैसी आप इसके अंदर आते हैं तो इसके अंदर आने के बाद यहां आपको Lock paste magazine की एक feature से आपको यह देखने को मिल जाएगा simply आपको करना क्या है? इसको यहां से select करना है और जैसी दोस्तो आप इसको select करते हैं तो select करने के बाद आप यहां ध्यान से देखें यहां आपको update using mobile data नाम का एक features देखने को मिल जाएगा तो simply दोस्तों आप इस features को यहां से disable कर दीजिए क्योंकि अगर आपके फॉन के अंदर यह features on रहेगा तो इसका मतलब यह होगा कि जो lock screen magazine पर जितने भी wallpapers यह continuously change होते रहते हैं यह background में हमारे internet को use करते हैं और internet के थुरू यह download होते रहते हैं और जिसकी वज़ा से हमारे phone की बैटरी है वो काफी बड़ी मात्रा में खर्च होती रहती है मैं तो आपको यही सला दूँगा कि आप जो lock screen का जो features है lock screen magazine का आप इसको permanently disable कर दीजिए जिससे कि आपके phone की battery जो है वो काफी ज़दा increase हो जाएगी और दोस्तो अब finally बात करते हैं यहाँ पर तीसरी tips के बारे में तो इसके लिए हम बात करते हैं phone की settings में आने के बाद sounds के बारे में और साथी साथ यहाँ आपको vibrations के भी काफी features देखने को मिल जाते हैं दोस्तो यहाँ आपके phone की battery को खबत करने में एक और चीज रॉल अदा करती है और वह है आपके phone का vibration और sound अब जैसा कि दोस्तो आप यहाँ दियान से देखें यहाँ डायल पे टोन जैसा कि आप यहाँ दियान से देखें मैंने अपने phone के अंदर इसको इनेवल किया है अगर दोस्तो आपके phone के अंदर भी extra sound और vibration इनेवल है तो simply आपको करने क्या है उनको disable कर देना है क्योंकि दोस्तो अगर आप इस तरह के features को enable करते हैं तो यह कुछ हद तक आपके phone की battery को use करते हैं जिससे कि आपके phone की जो battery है वो जल्दी drain होती है और दोस्तो फाइनली बात करते हैं यहाँ पर चौथे tips के बारे में जो की काफी बढ़ी tips है और दोस्तो इसके लिए आपको phone की settings में आना है और settings में आने के बाद आपको सबसे पहले about phone के अंदर जाना है और जैसी दोस्तो आप about phone के अंदर आते हैं तो यहाँ आपको नीचे scroll करना है और इसके बाद दोस्तो यहाँ आपको वर्जन नाम का एक features देखने को मिलेगा तो simply आपको करना क्या है इस पर टच करना है लगवक्त 3-4 बार और उसके बाद जो आपके phone का developer option है वो enable हो जाएगा एंड जैसी वो enable हो जाता है तो simply आपको करना क्या है यहाँ back आना है और back आने के बाद यहाँ आपको addheaded settings का एक और option मिल जाएगा तो आपको करना क्या है आपको एक option को select करना है यानि कि उसको find करना है चलिए है मैं आपको बताता हूँ कि वो कौन सा option है तो दोस्तों यहाँ आप दियान से देखें यहाँ आपको developer option के अंदर background process limit का एक option देखने को मिल जाएगा तो simply आपको करना क्या है इसको select करना है दोस्तों इसका मतलब यह है कि अब आपके phone के अंदर जो background में जितने भी process होते हैं वो सारे के सारे रोख जाएंगे जिससे आपके phone की priority जो है वो काफी बड़ी मात्रा में बच जाएगी लेकिन दोस्तों यहाँ आपको हो सकता है थोड़ी सी problem यह हो कि अगर आपके phone के अंदर background में कोई भी आगर आप work करते हैं तो वो हो सकता है application automatically बंद हो जाए जिससे कि आपका background में जो work होता है वो work अधूरा रह जाए यानि कि वो work बंद हो जाए तो दोस्तों इस तरह से आपको थोड़ी सी problem हो सकती है तो यह आप अपने हिसाब से manage कर सकते हैं कि आपको यह features किस तरह सै और कैसे use करने हैं तो दोस्तों इस तरह से आज कि वीडियू में ने आपको चार ऐसे कमाल की features बताए हैं अगर आप उन सारे features को यूज़ करते हैं यानि कि इन फीचर्स को एपलाई करते हैं अपने फॉन के अंदर तो आप अपने फॉन की बैटरी है उसको काफी हद तक सेव कर सकते हैं अब दोस्तों यहां बैटरी सेविंग से रिलेटेड मेरे पास और भी काफी सारे टेप्स हैं मैं उनको अलग से एक वीडियो के अंदर बता दूँगा क्योंकि यह वीडियो काफी बड़ा हो जाएगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो पहले आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बताईए कि आपको वो दूसरा पार्ट देखना है या नहीं खर चलिए दोस्तों फ़लाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ऐसी एक और मज़िदार वीडियो के साथ